Hello students, I am Savita Gupta, language instructor. Welcome in Learn with Savita. आज हम क्लास टेंथ की इंग्लिश बुक फर्स्ट फ्लाइट का chapter howtotellwildanimalspoeticdevices जिसे कैरोलिन वेल्स ने लिखा है, इसके Poetic Devices को line to line Poetic Devices को देख रहे हैं कि हर स्टेंजा में क्या-क्या Poetic Devices हैं। तो Poetic Devices या फिगर ऑफ स्पीच एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट फैक्टर होता है कविता के लिए, जो कविता में लय तो लाता ही, साथ ही कम शब्दों में अपनी भाषा को, अपनी बात को बहुत अच्छी तरह और बहुत खूबसूरती के साथ रखता है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल कि, अ, हम देख रहे हैं कि इसमें राइम क्या है। तो राइम स्कीम क्या होता है? राइम स्कीम हमेशा एग्ज़ाम में पूछा जाता है और किसी poem या किसी सॉन्ग का ये एक ऐसा पैटर्न होता है जिसमें लाइन के आखिरी वर्ड, दो या दो से अधिक लाइन के आखिरी वर्ड सेम साउंड देते हैं और जो सेम साउंड देते हैं उन लाइन को हम सेम अल्फ़ाबेट देते हैं। जैसे कि इस poem में अगर हम देखें कि if ever you should go by chance to jungle in the east and if there should to you advance, तो चांस एंड एडवांस ये सेम साउंड दे रहे हैं, तो हमने इनको सेम अल्फ़ाबेट दिया है A and A. Now to jungle in the east a large and tawny beast, तो यहाँ पे ईस्ट और बीस्ट ये सेम साउंड दे रहे हैं, तो इनको भी हमने एक सेपरेट लेकिन ए ए से अलग लेकिन एक दूसरा अल्फ़ाबेट दिया है बी और बी, चूँकि ये दोनों राइम कर रहे हैं। लेकिन लास्ट के दो वर्ड देखें कि if he roars at you as you are dine you will know it's the Asian lion. तो यहाँ पे डाइन और लाइन, हालाँकि लॉयन कहा जाता है लेकिन राइम बनाने के लिए लाइन कहा जा रहा है, स्पेलिंग सॉरी प्रोनाउंसिएशन चेंज किया जा रहा है, तो ये पोएटिक लाइसेंस में आता है। आगे आप देखेंगे इनको एक अलग अल्फ़ाबेट दिया है सी सी। तो इस तरह हम देख रहे हैं कि यहाँ जो पोएटिक, अ, राइम चल रही है, जो राइम स्कीम है A B A B C C चल रही है, ये, अ, हमेशा एग्ज़ाम में पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट अगर हम देखें इसमें फर्स्ट स्टेंजा को लेते हैं जिसे हमने पढ़ा है, तो इसमें जो Poetic Device आ रहा है एंजैबमेंट, ठीक है। तो एंजैबमेंट क्या होता है कि, अ, it's an conjunction, it is the sorry continuation of a sentence to next line, है ना। जनरली एक सेंटेंस ख़त्म होता है, फुल स्टॉप लगता है, फिर दूसरा सेंटेंस शुरू होता है। लेकिन एंजैम, एंजैबमेंट में क्या होता है, एक सेंटेंस ख़त्म होता है, बिना फुल स्टॉप के दूसरा लाइन शुरू हो जाता है विदाउट एनी पंक्चुएशन मार्क, है ना। तो इस चीज़ को जब किसी poem की लाइन का आखिरी शब्द बिना किसी पंक्चुएशन मार्क के दूसरे लाइन में कंटिन्यू रहता है तो वहाँ पर एंजैबमेंट होता है। इस, अ, poem में, अ, कुछ स्टेंजा में एंजैबमेंट पाए जा रहे हैं, जैसे कि देखिए कि, अ, and if there should to you advance, advance के बाद यहाँ पंक्चुएशन मार्क कोई ना कोई होना चाहिए, लाइन ख़त्म हो रही है लेकिन कोई पंक्चुएशन मार्क नहीं है और ये कंटिन्यू हो जा रही है कैपिटल लेटर से लार्ज एंड टाउनी बीस्ट। तो poem के इन दो लाइन में एंजैबमेंट पाया जा रहा है। इन्वर्जन, तो अब हम देखते हैं इन्वर्जन क्या होता है। The format of the sentence has been changed. Rhyming के लिए या पर्टिकुलर कोई इफेक्ट लाने के लिए हम क्या करते हैं कि सेंटेंस का जो, अ, जनरल पैटर्न होता है उसके वर्ड्स ऑर्डर को हम चेंज कर देते हैं। तो जैसे यहाँ पे लिखा है, poem में एक लाइन लिखी हुई है, and if there should to you advance, you advance कायदे से होना ये चाहिए था यू शुड एडवांस देयर, है ना। तो यहाँ पर इन्वर्जन किया गया है, अ, राइमिंग स्कीम मैच कराने के लिए। तो, अ, यहाँ पर, अ, जो फिगर ऑफ स्पीच है वो क्या है, इन्वर्जन है। एजोनेंस, एजोनेंस में क्या होता है कि, अ, जनरली जो सेंटेंस शुरू होते हैं उनके बीच में आने वाले जो वॉल होते हैं वो वॉवेल क्या करते हैं, प्रोमिनेंटली राइम करते हैं। फॉर एग्जांपल फर्स्ट स्टेंजा में जो वर्ड्स आ रहे हैं यू शुड, इसमें you should O, O sound prominent है, should to you, roar at you at as you are dine. तो इन तीनों वर्ड्स में, तीनों लाइन में आप देखिए कि इसमें ओ वॉवेल ओ साउंड प्रोमिनेंट है, इसलिए यहाँ पर एजोनेंस पाया जा रहा है।
नेक्स्ट है allusion, reference to a famous person, animal, species और थिंग। तो अब हम ये देखें कि यहाँ पर एल्यूजन क्या होता है। किसी ऐसे व्यक्ति, जीव, स्पीसीज या चीज़ के बारे में बताना जो काफ़ी फेमस हो और सुनने वाला उसके बारे में पहले से ही जानता हो। जैसे ही वो सुने उसकी इमेज उसके आँखों के सामने आ जाता है। तो यहाँ पर illusion figure of speech use होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पर जो कैरोलिन वेल्स हैं वहाँ पर यहाँ पर ये Asian Tiger का रेफरेंस दे रही हैं और Asian Tiger का नाम सुनते ही आँखों के सामने इस टाइगर का शानदार इमेज आँखों के सामने आ जाता है। एक इल्यूज़न सा होने लगता है कि वो हमारे सामने है। तो इस फिगर ऑफ स्पीच एल्यूज़न का यूज़ भी यहाँ पर फर्स्ट स्टेंजा में किया गया है। नेक्स्ट है personification. Personification, human qualities are given to non human things और एनिमल्स। तो पर्सनिफिकेशन क्या होता है कि किसी भी नॉन ह्यूमन थिंग्स को या एनिमल्स को ह्यूमन क्वालिटी दी जाती है। फॉर एग्जांपल कि if he roars at you, तो आप देखिए ही का यूज़ जो होता है ए, मेल के लिए होता है, पुरुष वर्ग के लिए होता है। एनिमल्स का जो यूज़ होता है, जब हम प्रोनाउंसिएशन करते हैं तो इसके लिए प्रोनाउन जो यूज़ करते हैं it use करते हैं, लेकिन यहाँ पर जो प्रोनाउन यूज़ हो रहा है ही के लिए यूज़ हो रहा है, ही ह्यूमन क्वालिटी है। और यहाँ पर आ, शेर को, Asian Lion को ह्यूमन क्वालिटी दी जा रही है, इसलिए यहाँ इस लाइन में कौन सा फिगर ऑफ स्पीच दिख रहा है? पर्सनिफिकेशन। एलिटरेशन। एलिटरेशन क्या होता है? It is the repetition of a letter at the beginning of closely related words. तो <clears throat> as you as you are dine, तो यहाँ पर यह साउंड का रेपिटेशन हो रहा है, तो यहाँ पर कौन सी फिगर ऑफ स्पीच है? एलिटरेशन। नेक्स्ट है पोएटिक लाइसेंस, जिसका मैंने शुरू में जिक्र किया था। ये एक स्पेशल लाइसेंस पोएट्स के पास रहता है कि वो कैसे भी चाहें तोड़ मरोड़ सकते हैं भाषा को, है ना। तो आप देखिए कि the spelling of a word has been change to create a rhyme in the poem. तो पोएटिक लाइसेंस क्या होता है कि पोएट के पास अपना एक पर्टिकुलर लाइसेंस होता है। लाइसेंस यानी कि ये उनकी अपनी राइट होता है कि रिदम बनाने के लिए या एम्फेसिस लाने के लिए या आ, कुछ भी करने के लिए स्पेलिंग को बदल देते हैं या वर्ड्स को शॉर्ट करके छोटा कर देते हैं। For example, if he roars at you as you are dine. Dine यहाँ पर शब्द क्या है? डाइंग, लेकिन लाइन के साथ रिदम बनाने के लिए as you know it's the Asian lion, तो लाइन के साथ रिदम बनाने के लिए इसको डाइन लिखा गया है। ठीक है, तो नेक्स्ट है कि द इस the spelling of the word dine is change to rhyme with lion. आपको समझ में आ रहा होगा कि कवि अपने रिदम को बनाने के लिए शब्दों में छेड़छाड़ कर सकता है। बहुत से हिंदी गानों में भी ऐसा हुआ है। सेकेंड स्टेंजा पर हम आते हैं तो सेकेंड स्टेंजा अगर हम देखते हैं तो इसमें भी एलिटरेशन पाया जा रहा है। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पर है रोमिंग राउंड, यहाँ it's a repetition of letters at the beginning of closely related words. पहले बता दिया है कि पास पास आए हुए शब्दों के फर्स्ट uh, लेटर जो हैं वो क्या करते हैं, कॉन्सोनेंट साउंड वो राइम रिपीट होते रहते हैं। तो रोमिंग और राउंड, र साउंड का रिपीटेशन यहाँ हो रहा है। नेक्स्ट है इन्वर्जन। इन्वर्जन अगेन की रिदम को बनाने के लिए पर्टिकुलर इफेक्ट को लाने के लिए हम क्या करते हैं कि वर्ड ऑर्डर को चेंज कर देते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ लिखा है the Bengal tiger to dis discern, तो जबकि होना चाहिए to discern the Bengal tiger. Okay, तो यहाँ पर भी इन्वर्जन पाया जा रहा है, रिदम बनाने के लिए उन्होंने वर्ड ऑर्डर को चेंज कर दिया है। Next allusion. Allusion again allusion क्या होता है कि पर्टिकुलर व्यक्ति जो है उस पर्टिकुलर चीज़ के बारे में, उस जीव के बारे में, व्यक्ति के बारे में पहले से जानता रहता है जिसका रेफरेंस दिया जा रहा है। ठीक है, फॉर एग्जांपल कि कैरोलिस, कैरोलिन वेल्स जो है यहाँ पर सेकंड स्टेंजा में Bengal Tiger का जिक्र कर रही हैं। अब Bengal Tiger का जिक्र होते ही हमारे आँखों के सामने Bengal Tiger का एक सजीव चित्र उपस्थित हो जाता है। नेक्स्ट है पर्सनिफिकेशन। सेकंड स्टेंजा में भी पर्सनिफिकेशन आया है। कहाँ आया हुआ है, आ, क्या होता है पर्सनिफिकेशन? पहले बता दिया है कि human qualities are given to non human things और एनिमल्स। तो नॉन ह्यूमन थिंग्स या एनिमल्स को ह्यूमन क्वालिटीज़ दी जाती हैं। फॉर एग्जांपल Just notice if he eats you. तो यहाँ Bengal Tiger के लिए जो प्रोनाउन है it use होना था, it use होने की जगह उन्होंने ही का यूज़ किया है, जो कि ह्यूमन बीइंग को दिया जाता है, मेल ह्यूमन बीइंग को दिया जाता है। तो यहाँ पर जो फिगर ऑफ स्पीच है वो क्या है, पर्सनिफिकेशन। नेक्स्ट है एजोनेंस। एजोनेंस फिर वही है कि, अ, पास-पास आने वाले जो वर्ड्स होते हैं उनमें पाए जाने वाले जो वॉवेल साउंड है उनका रेपिटेशन होता है। फॉर एग्जांपल, अ, और if sometimes when roaming round, roaming में ओ साउंड का यहाँ पर रेपिटेशन हो रहा है, that's why assonance figure of speech is here. Next imagery. Imagery, what is imagery? The use of descriptive language helps the reader to visualize the picture in reader's mind. तो क्या होता है कि भाषा के प्रयोग से रीडर के माइंड में कवि उस चीज़ का इमेज क्रिएट करने में सक्षम हो जाता है जिस चीज़ की वो बात कर रहा है। फॉर एग्ज़ाम्पल, यहाँ पर दिया हुआ है line, a noble beast, a noble beast greets you with back strip with yellow background. तो जैसे ही हम ये लाइन पढ़ते हैं हमारे दिमाग में Bengal Tiger का एक इमेज क्रिएट हो जाता है। और Bengal Tiger का ये इमेज कैसा रहता है कि बड़ा सा जानवर है, पीले से पीठ के खाल है उसकी और उसके शरीर के ऊपर काले चमकीले धारियाँ पड़ी हुई हैं। तो ये इमेज जो क्रिएट होता है, uh, that is called imagery. Next figure of speech इस स्टेंजा में है आयरनी। तो आयरनी क्या होता है, सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि it is use to bring humour और सटायर। ठीक है, ह्यूमर, हास्य, सटायर, व्यंग ऑन सम बॉडी, और it conveys अपोजिट मीनिंग, विपरीत अर्थ को लिटरल, अ, रूप से जो मीनिंग दे रहा है उसका अपोजिट बात कह करके एक, अ, व्यंग सा किया जाता है, हास्य किया जाता है। It conveys opposite meaning, it gives two meaning, surface meaning and underlying meaning. In short अगर हम देखें तो किसी व्यक्ति के ऊपर किसी बुरे व्यक्ति के ऊपर, किसी बुरी चीज़ के ऊपर या किसी के बुरे व्यवहार पर हास्य में किए गए व्यंग को हम क्या कहते हैं? आयरनी कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि यहाँ दिया है a noble wild beast greets you, एक शानदार सा जंगली हिंसक जंगली जानवर आपके सामने आकर के आपका अभिवादन करता है। तो भाई हिंसक है और जंगली जानवर है, वो आपका अभिवादन तो करेगा नहीं, है ना, वो तो सीधे निपटा देगा आपको। तो ये उसके व्यवहार को, उसके हिंसात्मक व्यवहार को, ग्रीट वर्ड को बड़े ही खूबसूरती के साथ ह्यूमर या सटायर के रूप में यूज़ किया गया है। नेक्स्ट सेकंड स्टेंजा में भी एंजैबमेंट पाया जा रहा है। देखिए एंजैबमेंट क्या है पहले बता चुकी हूँ। It's a continuation of a sentence to the next line without any punctuation mark. तो uh, जो लाइन है, this simple rule may help you learn the Bengal tiger to discern. तो यहाँ पर लर्न जो है, यहाँ सेंटेंस खत्म हो रहा है, कोई पंक्चुएशन मार्क नहीं है। दूसरा सेंटेंस द Bengal Tiger, ये अपने कैपिटल लेटर से यहीं पर शुरू हो जा रहा है। थर्ड स्टेंजा पर आते हैं तो थर्ड स्टेंजा में भी देखिए कि सबसे पहले एलिटरेशन देख लेते हैं। What is alliteration? It is the repetition of letters at the beginning of closely related word. तो पास पास के जो वर्ड्स हैं उनमें क्या होता है कि जो, जो लेटर्स हैं उनमें रिपीटेशन होता है। ही हैज़, ह साउंड का रिपीटेशन है। हुज और हाइड, यहाँ भी ह साउंड का रेपिटेशन हो रहा है। That's why why alliteration is here. Next है assonance, that is prominent vowel sound inside the words of the line. For example कि स्ट्रॉलिंग फोर्थ, ओ साउंड है यहाँ पर, ओ साउंड वॉवल ओ का रिपीटेशन हो रहा है। Whose hide with spots, again O sound का रिपीटेशन हो रहा है। Do no goods to roar, तो यहाँ पर भी ओ साउंड का रेपिटेशन हो रहा है। That's why assonance in the third stanza also, in the lines of third stanza also. Next poetic licence, बहुत ही प्यारा सा फिगर ऑफ स्पीच है। पोएट को राइट है कि वो कुछ भी लिखे, कुछ भी लिखे, वर्ड को शॉर्ट करके या वर्ड की स्पेलिंग में चेंज करके। The spelling of a word has been change to create a rhythm in the poem. For example leapt, यहाँ पर जो लेप्ट शब्द का यूज़ हुआ है, है ना, तो वास्तव में अगर हम देखें तो इंग्लिश लैंग्वेज में लेप्ट जैसा कोई वर्ड नहीं होता है। एक्चुअली ये लीप का पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म है, L E A P T, है ना, जिसकी स्पेलिंग को चेंज करके रिदम को क्रिएट करने की कोशिश की गई है। ओके, नेक्स्ट है फिगर ऑफ स्पीच रेपिटेशन, है ना, पुनरावृत्ति। जो in this poetic device words और phrases are repeated two और मोर टाइम। तो रेपिटेशन में क्या होता है कि इस फिगर ऑफ स्पीच में वर्ड या फ्रेजेस को दो या दो से अधिक बार रिपीट किया जाता है। For example, he will only, he will only leap and leap again. तो वर्ड लीप को दो बार रिपीट किया गया है, इसलिए यहाँ पर रिपीटेशन फिगर ऑफ स्पीच मिल रहा है। नेक्स्ट फिगर ऑफ स्पीच इसमें पाया जा रहा है कॉन्सोनेंस। इसमें कॉन्सोनेंट साउंड का रिपीटेशन होता है। For example, hell only leap and leap again. तो एल साउंड का रिपीटेशन हो रहा है, that's why consonance figure of speech is here. Next है पर्सनिफिकेशन। इस स्टेंजा में भी टाइगर को ह्यूमन क्वालिटी दी, दी गई है। He, he will only leap and leap again. तो यहाँ पर जो लेपर्ड है उसको ह्यूमन क्वालिटी दी गई है। यहाँ पर इट की जगह उसके लिए ही का यूज़ किया गया है, जो कि ह्यूमन बीइंग के लिए, मेल ह्यूमन बीइंग के लिए <clears throat> यूज़ होता है। Next figure of speech fourth stanza में आते हैं। तो इसमें भी एंजैबमेंट पाया जा रहा है, दो जगह पाया गया है। तो एंजैबमेंट क्या है? सेम थिंग कि continuation of sentences to the next line without using any punctuation mark. For example, if when you are walking around your yard, यहाँ सेंटेंस खत्म हो रहा है, you met a creature there. तो यू यहाँ से दूसरा कैपिटल लेटर से सेंटेंस शुरू हो रहा है, कोई पंक्चुएशन मार्क दोनों के बीच में नहीं है और ये सेंटेंस कंटिन्यू है। तो एंजैबमेंट यहाँ पर फोर्थ स्टेंजा के इस लाइन में है। एक और लाइन देखते हैं कि if you have any doubt I guess, guess कोई पंक्चुएशन ना मार्क नहीं है, he will give you just one more caresses. तो यहाँ पर ही कैपिटल से शुरू हो रहा है, तो यहाँ पर भी क्या है, एंजैबमेंट पाया जा रहा है।
नेक्स्ट फोर्थ स्टेंजा में अगर हम देखें तो एलिटरेशन पाया जा रहा है। Alliteration is what? Repetition of letters at the beginning of closely related words. तो in when walking, when walking में डब्लू व साउंड का रिपीटेशन हो रहा है। बी बेयर, इसमें ब साउंड का रिपीटेशन हो रहा है। राउंड योर यार्ड, इसमें य साउंड का रिपीटेशन हो रहा है। तो figure of speech alliteration is present in the fourth stanza of these lines. Next assonance. Assonance is the prominence of vowel sound. For example you meet a creature, तो यहाँ वॉवेल ई साउंड का रेपिटेशन हो रहा है। नेक्स्ट पर्सनिफिकेशन। पर्सनिफिकेशन यहाँ पर बेयर की बात कर रहे हैं तो बेयर भी एनिमल है। प्रोनाउन अगर हम देखें तो it use होना चाहिए, लेकिन यूज़ हो रहा है he will give you just one more caresses. तो भालू आएगा, वो आपको बाहों में लेगा, नहीं समझ पड़ेगी दोबारा बाहों में लेगा। हम्म, तो यहाँ पर भी पर्सनिफिकेशन का यूज़ किया गया है, एक ह्यूमन क्वालिटी दी गई है बेयर को। नेक्स्ट है repetition. Repetition in this poetic device words और phrases are repeated two or more than two times. For example word very is repeated two time here. Who hugs, who hugs you very very hard. तो यहाँ पर which figure of speech is here? Repetition. Next है आयरनी। आयरनी मैंने आपको पहले ही बता दिया कि किसी भी व्यक्ति या किसी भी जीव के बुरे व्यवहार, गलत व्यवहार के बारे में बड़े ही हास्य के साथ व्यंग करना कि सामने वाले को समझ में भी आ जाए और उसे बुरा भी नहीं लगे, है ना। तो यहाँ हम एनिमल्स की बात कर रहे हैं। He will give you just one more caresses. तो uh, अगर कोई भालू आपके यार्ड में आ जाता है तो उसकी क्वालिटी होती है कि वो लोगों को मारने के लिए वो हक करता है और ज़ोर से दबाता है। लेकिन कभी आपने गलतफहमी में उसकी इस बात को ले लिया कि वो बड़ा प्यार कर रहा है, झप्पी दे रहा है बड़ी प्यारी सी, तो भूलिएगा नहीं, दूसरी बार जब वो हक करेगा और दुलारेगा तो इतनी ज़ोर से आपको अपनी बाहों में दबाएगा कि हड्डियाँ चरमरा जाएंगी और जान निकल जाएगी। तो यहाँ पर आयरनी का यूज़ किया गया है। फिफ्थ स्टेंजा पर आ रहे हैं तो यहाँ भी एलिट्रेशन फिफ्थ स्टेंजा के कुछ लाइंस में है। फॉर एग्जांपल Uh, what is alliteration? You know already, it's the repetition of a word at the beginning of closely related words. For example, novice nonplus. तो नोविस एंड नॉन प्लस, यहाँ पर न साउंड का रेपिटेशन हो रहा है। To tell from the hyena thus, तो यहाँ पर ट साउंड का रेपिटेशन हो रहा है। दैट्स वाई कि, um, repetition is present in fifth stanza. Next है inversion. Inversion I have already told कि, अ, अ, जो राइटर होते हैं फ्री रहते हैं कि रिदम को क्रिएट करने के लिए, एम्फेसिस के लिए वो वर्ड ऑर्डर को चेंज कर देते हैं। तो format of the sentence has been changed. For example, a novice might nonplussed, ये लिखा हुआ है सेंटेंस में, जबकि करेक्ट ऑर्डर होना चाहिए a novice might be nonplussed. तो यहाँ पर, अ, इन्वर्जन यूज़ हुआ है, अ, रिदम को क्रिएट करने के लिए। नेक्स्ट है एंजैबमेंट। तो enjambment it's a continuation of a sentence to the next line without any punctuation mark. तो इस फिफ्थ स्टेंजा में भी एंजैबमेंट पाया जा रहा है। देखिए क्या पाया जा रहा है, thought though to distinguish beast of prey a novice might nonplussed. तो यहाँ प्रे पर सेंटेंस खत्म हो रहा है और सेकंड लाइन में कंटिन्यू हो रहा है। इसी तरह अगले दो लाइन में भी the crocodile you always may tell them the hyena thus, तो मे पर सेंटेंस खत्म हो रहा है और टेल से शुरू हो जा रहा है। तो ये दोनों ही चारों लाइन में एंजैबमेंट इस स्टेंजा में, फिफ्थ स्टेंजा में प्रेजेंट है। नेक्स्ट है, अ, सिक्स्थ स्टेंजा पर आते हैं। तो सिक्स्थ स्टेंजा में जो एलिटरेशन, अ, है, फिगर ऑफ स्पीच है, इस वर्ड में है ही हैजेंट, यानी कि रिपीटेशन हा साउंड का हो रहा है at the beginning of closely related two words. Next, अ, देखते हैं हम तो सिक्स्थ स्टेंजा में कॉन्सोनेंस है कि रिपीटेशन ऑफ या prominent sound of consonant in closely related या closely placed word. For example single wing, इसमें ग साउंड का रिपीटेशन हो रहा है, क कॉन्सोनेंट का रिपीटेशन हो रहा है, that's why consonance is here. Next है, अ, पर्सनिफिकेशन। पूरे poem में परफ-, पर्सनिफिकेशन है। आप Asian Tiger की बात करें या Bengal Tiger की, Asian Lion की बात करें या Bengal Tiger की बात करें, बेयर है, हाइना है, Crocodile है, Chameleon है, सबके बारे में इट की जगह ही का यूज़ हुआ है, यानी कि पर्सनिफिकेशन दिया गया है। तो personification, human qualities are given to non human things और animals. For example, he hasn't any ear at all. तो Chameleon के बारे में कहा जा रहा है उसके कोई, अ, कान नहीं होते हैं। तो ही एक ह्यूमन क्वालिटी है, मेल ह्यूमन बीइंग को दिया जाता है, लेकिन यहाँ एक एनिमल को दिया गया है, रेप्टाइल को दिया गया है। That is why personification is present here. So students, this is all about the figure of speech in each stanza present in the poem How to Tell Wild Animal. Hope कि आपको ये अच्छा लगा होगा। बहुत ध्यान से पढ़िएगा फिगर ऑफ स्पीच को। अ, फिगर ऑफ स्पीच की पूरी सीरीज़ भी दी हुई है, आप उसको भी रेफरेंस ले सकते हैं। ये एग्ज़ाम में हमेशा पूछे जाते हैं। Thank you, thanks for watching the video.